अगर आप अपने लिए एक best immersion rod खरीदना चाहते हो तो बाजार में इतनी सारी इमर्शन रॉड्स आती हैं कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी इमर्शन रॉड को खरीदा जाए। यहाँ पर हमने काफ़ी तरह की इमर्शन रॉड रखी हुई हैं, यानी कि सस्ती वाली भी है, महंगी वाली भी है और बहुत महंगी वाली भी है। लेकिन इन सब इमर्शन रॉड्स में फ़र्क क्या होता है या फिर सिर्फ पैसों का ही फ़र्क है, तो आज इस वीडियो में हम सारी इमर्शन रॉड्स जितनी भी टाइप की यहाँ पर पड़ी हुई हैं इनके बारे में बात करने वाले हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट इनकी safety features के बारे में बात करने वाले हैं। क्योंकि इमर्शन रॉड तो आप सब जानते हो कि बाजार में सौ रुपये से दो सौ तीन सौ रुपये की भी आपको मिल जाएगी, लेकिन वो बिल्कुल बेसिक और लोकल इमर्शन रॉड्स होती हैं, उनमें किसी तरह का कोई safety फीचर नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर जितनी भी मेरे टेबल के ऊपर इमर्शन रॉड्स पड़ी हैं इन सभी में कुछ ना कुछ safety features हैं जो आपके लिए काफ़ी काम आने वाले हैं, क्योंकि सेफ्टी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए एक एक करके जानते हैं कौन सी इमर्शन रॉड में क्या safety फीचर हैं, और इस वीडियो से आपको यह भी पता लग जाएगा कि इतने सारे टाइप्स की इमर्शन रॉड्स में से आपके लिए कौन सी बेस्ट है। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। जैसा कि आप मेरे टेबल के ऊपर देख रहे हो कि यहाँ पर लगभग हर तरह की इमर्शन रॉड मैंने रखी हुई है और ये अलग-अलग ब्रांड्स की इमर्शन रॉड है। लगभग पाँच से छः इमर्शन रॉड्स मैंने यहाँ पर रखी हुई हैं आपस में कंपेयर करने के लिए और आपको इनके safety features बताने के लिए। तो यहाँ पर हम लेफ्ट से राइट की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास हैवल्स की ये इमर्शन रॉड है जो एच बी सीरीज़ की है, एच बी टेन है, ये हज़ार वॉट की है, इसमें आपको पंद्रह सौ वॉट की भी मिल जाएगी। ये इसका बॉक्स है, इस तरह से आती है। वारंटी वगैरह सब कुछ बॉक्स के ऊपर लिखा रहता है, उस बारे में मैं नहीं जाने वाला हूँ। अगर आपको इसका डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो आप देख सकते हैं चैनल पर जाकर। तो फिलहाल यहाँ पर इसके safety features की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर एक इंडिकेटर इस पर दिया हुआ है। ये मैं आपको प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ इसे चलाकर। तो यहाँ पर इसका प्लग लगा लेते हैं और इसको पानी में लगा के यहाँ से मैं ऑन कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है इंडिकेटर इस तरह से ग्लो करता है, यानी कि ये जब तक इंडिकेटर ग्लो करता रहेगा ये हीटिंग मोड को इंडिकेट करता है। और यहाँ पर फिलहाल मैं इसे बंद कर रहा हूँ। ये जो इमर्शन रॉड है ये वाटरप्रूफ इमर्शन रॉड है, लेकिन यहाँ पर शॉक प्रूफ टेक्नोलॉजी नहीं है। तो वाटरप्रूफ है, ये पानी के अंदर मैंने इसको डिप कर दिया है। ज़रा पास से दिखा दो जी इसको। ये पानी के अंदर देखिए डिप हो चुकी है और यहाँ पे मैं इसको ऑन कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं लोड जो है वो चल रहा है, यानी इमर्शन रॉड बिल्कुल ऑन है और पानी के अंदर डूबी हुई है। तो यानी कि पानी के अंदर डुबोकर तो हम इसको चला सकते हैं, लेकिन पानी में हाथ नहीं डाल सकते जब ये इमर्शन रॉड चल रही हो, because it is not shock proof. और हमने एक बार झटका खाया है, अब दोबारा से मैं आपको नहीं दिखाने वाला। अगर आप चाहते हो देखना तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हो, उसमें आपको पता लग जाएगा, क्योंकि वहां पर हमने प्रैक्टिकली टेस्ट किया है कि ये करंट मारती है। तो चलिए इसका हो गया यहाँ पर टेस्ट, तो इसको यहाँ से निकाल लेते हैं। अब आती है बारी दूसरे नंबर की इमर्शन रॉड की।
और वो है ये हमारे पास। तो यहाँ पर ये एक इमर्शन रॉड होती है दोस्तों, जिसके अंदर आपको इंडिकेटर नहीं मिलता है, लेकिन वाटरप्रूफ और शॉक प्रूफ टेक्नोलॉजी मिल जाती है। तो एक टाइप तो हो गया ये वाला, जिसमें आपको वाटरप्रूफ टेक्नोलॉजी मिलती है और एक इंडिकेटर मिल जाता है। और मेरे हिसाब से ये इंडिकेटर किसी काम का नहीं है, क्योंकि ये इंडिकेटर सिर्फ ये बताता है कि immersion rod चल रही है या बंद है, तो ये तो हम स्विच से भी देख लेंगे। तो यहाँ पर इस इंडिकेटर का मुझे कोई फ़ायदा नहीं लगा, बट हाँ ये वाटरप्रूफ ज़रूर है, गलती से अगर पानी में गिर जाए तो ख़राब नहीं होगी। उसके बाद अब आते हैं इस वाले टाइप के ऊपर। तो इसके अंदर कोई इंडिकेटर नहीं है, लेकिन ये वाटरप्रूफ है और साथ में शॉक प्रूफ भी है, जिसका मतलब ये है कि इसको हम पानी के अंदर डाल के भी चला सकते हैं और चलती हुई इमर्शन रॉड बाल्टी के अंदर अगर गलती से हाथ चला जाए तो करंट भी नहीं मारती है। तो ये देखिए मैंने इसको भी यहाँ पर डिप कर लिया है और इसका अब यहाँ पर मैं सॉकेट लगाने वाला हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर इमर्शन रॉड पूरी तरह से पानी के अंदर डूबी हुई, ये देख सकते हैं आप। और यहाँ पर लोड भी आप देख रहे हो, ऑन है ये इमर्शन रॉड, क्योंकि इसके ऊपर कोई इंडिकेटर नहीं है तो यहाँ पर रॉड को देखकर आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि वो चल रही है या फिर बंद है। लेकिन यहाँ पर safety features की बात करूँ तो इस टाइप का जो इमर्शन रॉड होता है उसमें आपको शॉक प्रूफ और वाटर प्रूफ दोनों तरह के टेक्नोलॉजी मिल जाती है। अब यहाँ पर बात करते हैं एक और टाइप की, जो है इस तरह की इमर्शन रॉड अगर आपको बाज़ार में मिलती है तो इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं ये मैं बताना चाहूँगा। तो ब्रांड के ऊपर मैं यहाँ पर नहीं जा रहा हूँ, बेसिकली मैं यहाँ पर टाइप्स ऑफ इमर्शन रॉड्स के बारे में बात कर रहा हूँ। और इसमें आप देखोगे, थोड़ा करीब से दिखाइए, तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये इमर्शन रॉड में यहाँ पर एक ब्लैक कलर की भी रॉड आ रही है। सो बेसिकली ये जो ब्लैक कलर की रॉड है ये एक थर्मोस्टेट है और थर्मोस्टेट जो है वो इसको ऑटो कट करवाता है एक टेम्परेचर के ऊपर पहुंचकर, और वो टेम्परेचर प्रीसेट कंपनी ने किया हुआ है 70 से 75 डिग्री के बीच में। इस इमर्शन रॉड का अगर आप टेस्ट देखना चाहते हो तो आप चैनल विजिट कर सकते हो, आपको मिल जाएगा। सो बहरहाल इस टाइप की जो इमर्शन रॉड होती हैं उनके अंदर आपको ऑटो कट का फीचर मिलता है और साथ में वाटर प्रूफ और शॉक प्रूफ दोनों तरह की टेक्नोलॉजी मिल जाती है। तो इसको भी एक बार मैं यहाँ पर चला के दिखा देता हूँ। वैसे तो इसको चलाने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि इसमें कोई इंडिकेटर तो है नहीं, और बट स्टिल इसको एक बार चलाकर हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, इसको पूरी तरह से मैं पानी के अंदर डिप कर चुका हूँ और यहाँ से मैं बटन प्रेस कर रहा हूँ और यहाँ पे आप देखिए लोड जो है वो चल चुका है, क्योंकि ये 1000 वाट के आसपास इमर्शन रॉड है और अच्छे से वर्किंग कर रही है क्योंकि ये एक वाटर प्रूफ इमर्शन रॉड है और शॉक प्रूफ भी है। अगर गलती से पानी में हाथ चला जाए तो करंट यहाँ पर नहीं लगने वाला, और ये सब चीज़ें इसके बॉक्स के ऊपर भी मेंशन रहती हैं। तो यहाँ पर अब तीन टाइप की इमर्शन रॉड्स मैं आपको दिखा चुका हूँ। तो फिलहाल इसको यहाँ से अनप्लग कर लेते हैं।
अब आते हैं एक और टाइप की इमर्शन रॉड के ऊपर जो टेम्परेचर कंट्रोलिंग के साथ आती है। तो ये इमर्शन रॉड आपने मेरी कई वीडियोस में देखी होगी, ब्रांड मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि इस टाइप की जो इमर्शन रॉड्स होती हैं उनके अंदर आपको थर्मोस्टेटिक कट ऑफ भी मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर एक एडवांटेज ये मिलता है कि इसमें टेम्परेचर आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, यानी कि ये किस टेम्परेचर पर पहुंचकर कट ऑफ करेगी ये आप मैनुअली सेट कर सकते हो। तो ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है और इसके अंदर आपको एक हीटिंग इंडिकेटर भी मिल जाता है। तो इसको भी ज़रा मैं आपको प्रैक्टिकली टेस्ट करवा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको हैंग कर रहा हूँ। अब मैंने इसको यहाँ पे इसलिए हैंग करा है क्योंकि ये वाटरप्रूफ नहीं है, लेकिन इसके अंदर अलग फीचर्स हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप देखिए यहाँ पर जैसे ही आप इसको ऑन करते हैं तो इंडिकेटर आता है। इंडिकेटर इस वाली इमर्शन रॉड में बहुत काम का है क्योंकि ये जो इमर्शन रॉड है ये ऑटो कट फीचर के साथ आती है। तो यहाँ पर ये इंडिकेटर बहुत काम का है क्योंकि इसमें क्या होता है कि स्विच ऑन ही रहेगा, जब ये कट ऑफ करेगी तो ये इंडिकेटर बंद हो जाएगा, तो उससे हमें पता लगता है कि ये कट ऑफ हो चुकी है। लेकिन अब मैं फ़िलहाल इसे बंद कर रहा हूँ और ये जो हैवल्स की थी ये वाली, लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं ये भी सेम ही ब्रांड की है और दिख भी सेम सेम रही हैं। तो यहाँ पर जो इंडिकेटर है इसका कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये ऑटो कट होती नहीं है। तो यहाँ पर इसमें इस चीज़ का आपको बेनिफिट मिल जाता है कि इसमें इंडिकेटर है और सेफ्टी के लिए यहाँ पर thermostatic automatic cut off feature दिया गया है, यानी कि ये ओवर हीटिंग नहीं करेगी, पानी ना ज़्यादा गर्म होगा, एक मतलब लिमिट से ऊपर पानी गर्म होगा ही नहीं। दूसरी बात, उससे आपकी जो बकेट है वो भी सेफ रहेगी। इसमें भी और इसमें भी जो ऑटो कट के साथ आती हैं वो सारी इसी तरह से काम करती हैं। सेफेस्ट इमर्शन रॉड्स इनको आप बोल सकते हो। तो चलिए इसको अब मैं थोड़ा सा साइड कर लेता हूँ। अब आती है एक और इमर्शन रॉड। ये ऑनलाइन दुनिया में काफ़ी फेमस है नाम और आपने होप सो देखा होगा, सुना होगा। तो ये जो इमर्शन रॉड है बेसिकली इस तरह की जो इमर्शन रॉड्स आती हैं तो इसके अंदर ऑटो कट का फीचर होता है और ऑटो कट का फीचर जैसे मैंने आपको अभी बताया कि बहुत काम की चीज़ है। अच्छा, इसमें भी आपको मिल जाता है एक हीटिंग इंडिकेटर। तो इसको भी ज़रा चला के ही देखते हैं क्योंकि सबको चला के देख रहे हैं तो इसको भी चला के देखना चाहिए। तो यहाँ पर इसका प्लग लगाते हैं और इसको भी यहाँ पे फ़िलहाल हैंग कर लेते हैं। और ये देखो जी, इसको अब मैंने ऑन कर दिया है और मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे इस तरह से इंडिकेटर ग्लो करता है। मैं एक बार बंद करता हूँ इसको, आप देखिए अब बंद हो गया है ये।
और अब चल रहा है। तो इंडिकेटर दिया है जिससे हमें इसकी वर्किंग का पता लगता है। बट यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ अच्छी है कि यहाँ पर ऑटो कट का फीचर है, लेकिन फ़िलहाल मैं इसे बंद कर रहा हूँ। यहाँ पर एक चीज़ बहुत ही बेकार है इस वाली immersion rod में, और वो ये है कि इसमें ना ही वाटरप्रूफ टेक्नोलॉजी है और ना ही शॉक प्रूफ टेक्नोलॉजी है। तो यानी कि अगर इस तरह की immersion rod आप लेते हो और वो किसी वजह से पानी में गिर जाती है तो वो ख़राब हो सकती है, क्योंकि जो इसके टर्मिनल हैं अंदर वो भी सील्ड नहीं है। और अगर मैं बात करूं हैवल्स की, आप सोचोगे कि हैवल्स में भी नहीं है वो टेक्नोलॉजी, लेकिन हैवल्स में एक बात बहुत अच्छी है कि इसके जो टर्मिनल्स अंदर है वो बिल्कुल सील किए हुए हैं, यानी कि थर्मोस्टेट ख़राब हो सकता है, immersion rod ख़राब नहीं होगी। तो यहाँ पर एक ये फ़र्क है। और सेफ्टी के मद्देनज़र अगर मैं कहूँ तो ऑटो कट का फीचर है तो सेफ्टी है, आपकी बाल्टी नहीं जलेगी, ओवर हीट से आपको प्रोटेक्शन मिल जाती है। लेकिन करंट तो लगेगा ही लगेगा अगर आप पानी में हाथ डाल देते हो, अगर ये immersion rod पानी के अंदर है तो। अब चलो इसको भी निकालते हैं। और अब आती है एक और immersion rod, ये हैवल्स की ज़ेला immersion rod है। ये ये लगभग 1400-1500 के आसपास आती है। मुझे लगता है अब सर्दी हो गई है तो और ज़्यादा महंगी हो गई होगी। तो ऐसे में ये जो immersion rod है, ऐसी कोई immersion rod मैंने नहीं देखी है, ये अपने आप में अकेला ही एक अजूबा है। तो ऐसे में इसमें एक safety feature एक तो ये है, जो इसके ये फ्लैप्स हैं बेसिकली, ये इसका एक safety feature है कि इस तरह से आप इसको किसी भी बकेट के ऊपर इजीली प्लेस कर सकते हो। तो यहाँ पर ये एक अच्छी चीज़ है। हालांकि अगर ये टूट जाएंगे, अगर ये यहाँ से टूट जाएगा तो बड़ी दिक्कत होने वाली है आपको, क्योंकि फिर इसमें कोई ऐसा कोई हुक नहीं है, कुछ नहीं है कि आप इसको अटका लो, और ना ही ये वाटरप्रूफ है कि आप इसको बाल्टी के अंदर डाल के चला लो। तो यहाँ पर अगर आप इस तरह की कोई immersion rod ले रहे हैं तो आपको इसके पंखों का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, काफ़ी नाजुक भी हैं ये। बट हाँ, इसके अंदर safety features काफ़ी हैं। ये जो immersion rod है इसके अंदर भी आपको ऑटोमेटिक कट ऑफ का फीचर मिलता है, यानी कि इसके अंदर भी थर्मोस्टेट लगाया गया है। इसके अंदर भी आपको टेम्परेचर कंट्रोलिंग के लिए यहाँ पर डायल बटन दिया गया है, आप कहीं भी टेम्परेचर सेट कर सकते हो। यहाँ पर इसका इंडिकेटर चलता है, ये प्रैक्टिकली दिखाऊंगा मैं अभी। और इसके अंदर एक और बात है, वो प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ आपको। चलो, तो ये देखो, यहाँ पर मैं इसका ये स्विच लगा रहा हूँ और यहाँ पे इसको रखा हमने, पास आ जाओ जी थोड़ा। तो यहाँ से मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, आप देखिए मैं यहाँ से ऑन कर चुका हूँ इसको, लेकिन लोड नहीं चला है और ना ही यहाँ पर इंडिकेटर चला है, आप देख सकते हैं। तो ये एक बहुत बढ़िया फीचर है इसका, जब इसके फ्लैप क्लोज कंडीशन में रहते हैं तो ये ऑन नहीं होती है।
ये ऑन तभी होगी जब इसके फ्लैप खुलेंगे। थोड़ा पास से दिखा दीजिए प्लीज़। और फ्लैप भी कितने खुलेंगे ये आप देखिए कि जब इंडिकेशन चलेगा तो जब ये पूरे खुलते हैं तभी ये चलता है, अदरवाइज आप इसको बंद रखेंगे तो ये भी बंद रहेगी। और ये मतलब एक तरह से आप कह सकते हो इन सभी में से सेफ है और इसमें ऑटोमेटिक कट ऑफ भी है, यानी सारी चीज़ें हैं इसमें। लेकिन ये चीज़ बहुत अच्छी लगी मुझे इसमें, हालांकि ये काफ़ी महंगी है, इनमें मतलब ये सारी अगर आप लोगे तो दो दो आ जाएंगी इसमें। और इसमें एक चीज़ और अच्छी है, कन्वीनियंस के मद्देनज़र कह रहा हूँ, इसको इस तरह से बॉटल की तरह कहीं भी आप रख दो ना गिरेगी। अब इसके ऊपर कोई कुछ लग भी गया, गिर भी गई तो भी ऐसी कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। बट हाँ, फिर भी इसके जो ये प्लास्टिक के कवर्स हैं इनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और इंडिकेटर मैं आपको दिखा चुका हूँ, ये देखो इस तरह से यहाँ पर इंडिकेटर चलता है। दोबारा से एक बार आप दिखा दीजिए प्लीज़, ये देखिए, तो इस तरह से ये होता है। और जब पानी गर्म हो जाता है, जितना टेम्परेचर हम सेट रखते हैं उसके बाद ये हो जाती है बंद, या फिर हम इसको इस तरह से बंद कर दें तो भी बंद हो जाती है। तो ये वो सारी तरह की इमर्शन रॉड्स हमने आपको दिखाई हैं जितनी तरह की बाज़ार में मिलती हैं। हाँ, वो बेसिक वाली जो होती है जिसमें कोई भी safety feature नहीं होता, वो तो मैं आपको सजेस्ट ही नहीं करूंगा खरीदने के लिए। तो इनमें से आप कोई भी immersion rod खरीद सकते हैं अपने लिए। मैंने आपको सारे फीचर समझा दिए हैं, किसमें क्या safety फीचर है, किसमें क्या फीचर है, तो आपको अपने हिसाब से जो बेस्ट लगे वो आप खरीद सकते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप ये 1500 2000 वाली खरीद लो, आप सस्ते वाली भी खरीद लो, लेकिन आप ये सोचिए कि आपके घर में क्या कंडीशंस हैं, छोटे बच्चे हैं, मतलब आपको किस टाइप का immersion rod लेना चाहिए ताकि सेफ्टी के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। तो इन सभी को हमने टेस्ट किया हुआ है, ये सारी टेस्टेड एंड ट्राइड हैं। अगर आपको इनमें से कोई खरीदनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने डाल दिए हैं, आप जाकर खरीद सकते हैं। बहरहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करते जाइएगा और इस चैनल के ऊपर बहुत ही यूजफुल वीडियोस आते हैं तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू दोस्तों।